आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी में कोरोना वायरस के संकट के दौरान दवाई बाजार से कई जरूरी दवाइयां और इंजेक्शन की किल्लत हो गई थी, लेकिन हालात सामान्य होने के साथ साथ अब दवाई मार्केट में दवाइयों की हो रही शॉर्टेज भी कम होती जा रही है। साथ ही दवाइयों के उछाल मारते दामों पर भी लगाम लगी है। देश और प्रदेश के साथ साथ ताजनगरी में भी हालात असामान्य होते हुए नजर आए। अस्पताल में बेड की किल्लत के साथ साथ देश और प्रदेश के साथ साथ ताजनगरी में भी हालात सामान्य होते हुए नजर आ रहे हैं। अस्पतालों में बेड की किल्लत के साथ साथ ऑक्सीजन सिलेंडर की किल्लत ने मरीजों तीमारदारों को परेशान करके रख दिया। तो वहीं ऐसे में दवा मार्केट में भी कई जीवन रक्षक यंत्र और कई जीवन रक्षक दवा की भी कमी होती हुई नजर आई। हालात इतने बिगड़ गए कि व्यवस्थाओं के लिए जिला प्रशासन को हस्तक्षेप करना पड़ा।
उस समय जो रेमडेसिविर इंजेक्शन जो आता है, जो कोरोना में यूज़ किया जाता है, उसकी स्थिति उस समय काफ़ी ख़राब थी। पर कुछ समय पहले हमारे अध्यक्ष जो है आशीष शर्मा जी, उन्होंने पूरी जो संभाला उसको और सारे हॉस्पिटल में उसकी प्रॉपर सप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करते हुए उसे कामयाब किया इंजेक्शन को पहुँचाने में। नहीं, इस समय जो ब्लैक फंगस जो चल रहा है उसके जो इंजेक्शन जो हैं वो अभी कुछ जो हैं शॉर्टेजेस में चल रहे हैं, पर आने वाले दो चार चार पाँच दिन के अंदर उनकी भी पूर्ति पूरी पूरी कर करवा दी जाएगी कंपनी के थ्रू।
लेकिन समय बीतने के साथ साथ अब हालात सामान्य होते जा रहे हैं। न तो अस्पतालों में अब बेड की कोई किल्लत है और न ही अब शहर में ऑक्सीजन की कोई कमी। तो वहीं दवा मार्केट में भी अब हालात सामान्य होते जा रहे हैं। मरीजों को दवा कारोबारी दवाएं उपलब्ध कराने का काम कर रहे हैं। साथ ही दवाओं पर बढ़ते दामों में भी अब कमी देखी जा रही है।
नहीं नहीं, ब्लैक मार्केटिंग का जो शब्द इस्तेमाल किया जा रहा है बिल्कुल गलत है, क्योंकि इस समय पूरे ए डी एम सिटी ने पूरा काम संभाला हुआ है और आशीष शर्मा जो हैं वो पूरा देख रहे हैं इसको, और जितने इंजेक्टेबल जैसे पेशेंट्स के हिसाब से उनको पूरे अवेलेबल हॉस्पिटल में कराया जा रहा है।
बदलते हालातों के बीच ब्लैक फंगस नाम की बीमारी अब लोगों के लिए बड़ी समस्या बनती जा रही है। अभी भी ताजनगरी में ब्लैक फंगस की दवाइयां पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं हैं, लेकिन दवा कारोबारियों का मानना है कि ब्लैक फंगस जैसी घातक बीमारी पर लगाम लगाने के लिए सभी दवा कारोबारी बाजार में दवाइयां भी उपलब्ध कराने का प्रयास कर रहे हैं और आने वाले कुछ हफ्तों में भी इस घातक बीमारी की भी सभी दवाइयाँ उचित दामों पर मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध होंगी।
नहीं, पहले तो बीच में पिछले महीने कुछ लोगों ने जो है जिन्होंने अपने घरों में दवाइयाँ भर ली थी, जिनकी वजह से जिन जिन पेशेंट्स को दवाइयाँ चाहिए थी उनकी पूर्ति नहीं हो पाई थी। अब वही दवाइयाँ जो उनसी हैं वापस आ रही हैं, जबकि उनसे मना कर दिया गया था कि अगर किसी प्रकार से अगर आप इस तरह भरने के लिए दवाई लेके जाएंगे उनकी वापसी नहीं होगी। फेवी फेवी फ्लू जो था लोगों ने जो है अपने घरों में भरे हैं और अब वो जो है घर से निकाल निकाल के वापस देने के लिए आ रहे हैं, जिनकी वापसी नहीं लिए आ रही है, क्योंकि जब इसकी ज़रूरत थी पेशेंट को तब यह उपलब्धि हो नहीं पा रही थी।
ब्लैक फंगस जैसी घातक बीमारी को प्रदेश सरकार ने महामारी घोषित कर दिया है। इस बीमारी के इलाज के लिए सभी पर्याप्त दवाएं सभी सरकारी अस्पतालों में उपलब्ध कराई जा रही हैं। ताजनगरी के एस एन मेडिकल कॉलेज में ब्लैक फंगस की बीमारी के लिए अलग से एक वार्ड बनाया गया है, जहां विशेषज्ञ मरीजों का उपचार कर रहे हैं। Anil Singh, Sea News Agra.